आज हम Aralia variegated यह जो पौधा है, इसमें नई रूट्स किस तरह निकल सकती है, यह हम आज देखने जा रहे हैं। तो इस पौधे को बहुत ही इजीली आप पानी में नई रूट्स बहुत ही अच्छी तरीके से डेवलप हो जाती है, या तो आप डायरेक्टली मिट्टी में भी लगा सकते हैं इस पौधे को। तो इसकी कटिंग्स बनानी पड़ेंगी। तो यह पत्ते आप अच्छे से देख लीजिए। यह पौधा आपने बगीचों में लॉन रहते शादियों के लिए, वहाँ पर या तो गमलों में यह पौधा आपने देखा होगा। अगर आप यह पौधा खरीद के लाएँगे तो बहुत ही महँगा हो जाएगा। तो आप अगर इसकी कटिंग्स आपके आसपास में किसी मित्र के यहाँ या कहीं बगीचे से आप कटिंग्स ला लेते हैं, छः से सात इंच इतनी लंबी, या तो उससे बड़ी भी ला सकते हैं आप। तो देख रहे हैं आप, हमने यहाँ टहनी हमने काट ली है। इस तरीके से आपको कटिंग्स करनी है। तो कटिंग्स जो आपको लानी है उसकी लंबाई आप कम ज़्यादा रख सकते हैं। जैसे कि मान लीजिए आप अपने हाथ के लंबाई के आकार का भी कटिंग्स लगा सकते हैं, या तो छः से सात इंच इतना लंबा भी कटिंग का इस्तेमाल कर सकते हैं, या तो 10 से 15 इंच इतना भी लंबा रख सकते हैं। तो यह लेंथ कितनी रखनी चाहिए यह आपके ऊपर डिपेंड करता है। हमने प्रयोग करने के लिए हमने बहुत ही छोटी-छोटी कटिंग्स करी है ताकि आपको हम दिखा सके कि इसमें रूट्स डेवलप हो जाती है और पानी में जितने जल्दी यहाँ डेवलप होती है उतना फास्ट मिट्टी में नहीं होता। तो आप पानी में पहले इसमें रूट्स डेवलप होने दें, उसके बाद में आप डायरेक्टली मिट्टी में भी लगा सकते हैं। अगर आपके पास समय नहीं है तो आप डायरेक्टली मिट्टी में लगा दीजिए और आप देखेंगे एक महीने के बाद में नई रूट्स इजीली डेवलप हो जाती है। तो आप यहाँ कटिंग्स देखिए, हमने एक महीने पहले यह कटिंग्स हमने काट ली थी और इन्हें पानी में आप किसी मिट्टी के बर्तन में हो या तो डिस्पोजल ग्लास रहता है तो उसमें यहाँ रख सकते हैं। आपको पूरे पत्ते आपको कट कर लेना है और आपको कटिंग्स तैयार करनी है। देखिए हम किस तरह से कर रहे हैं। हमने मिट्टी में भी लगा के देखा था तो हमने छः से सात कटिंग्स लगाए, उसमें से दो कटिंग्स में रूट्स अच्छे तरीके से डेवलप हो पाई है और वहीं हमने यह डिस्पोजल ग्लास में पानी में हमने यह कटिंग्स रखी थी और इसमें हमने पाया कि बहुत ही अच्छी तरीके से एक महीने के बाद में सभी कटिंग्स जो पानी में हमने डुबो के रखी थी उनमें नई रूट्स अच्छी तरीके से डेवलप हो पाई थी। और जो कि इसी वीडियो की कड़ी में लास्ट में आप रिजल्ट भी देखेंगे, इसी वीडियो में हमने यहाँ रिजल्ट भी डाला है।
तो हर तीन दिन के बाद में आपको यहाँ जो पानी रहता है, जब तक जड़ी नहीं निकल जाती, नई जड़ें नहीं निकलती इस कटिंग्स में, तब तक आपको यहाँ पर पानी चेंज करते रहना है हर तीन दिन के बाद में। अगर आप नहीं करेंगे तो हो सकता है कि आपकी रूट्स सड़ जाए या तो फंगल इन्फेक्शन लग सकता है और वहाँ कटिंग्स ख़राब हो जाएगी। तो यहाँ एक महीने के बाद का रिजल्ट है। देख सकते हैं आप, नए अंकुर निकल गए हैं जिसमें नई पत्तियाँ भी आप देख पा रहे होंगे। अब यह कटिंग्स में, सभी कटिंग्स में जड़ें नहीं निकल चुकी है, तो इन्हें अब हमें मिट्टी में ट्रांसफ़र करना बहुत ही ज़रूरी है। तो यह आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छी तरीके से कटिंग्स में नई रूट्स डेवलप हो पाई है। देखिए नई रूट्स। अगर इसे हम और एक महीना एक्स्ट्रा रखेंगे, मतलब दो महीना हो जाएगा, तो इसमें और ज़्यादा रूट्स निकलेंगी। आप देख पा रहे होंगे इसमें बहुत ही अच्छी तरीके से नई जड़ें निकल चुकी है और नए पत्ते भी आप क्लियरली देख सकते हैं। देख पा रहे होंगे, ये देखिए यह दूसरी कटिंग है। हमने चार से पाँच यह लकड़ी डुबो के रखा था और जिसमें नई जड़ें निकल चुकी है। आप घर पर इन पौधों को लगा सकते हैं, बहुत ही सुंदर दिखते हैं। तो यह नई जड़ें देख पा रहे होंगे क्लियर। इस तरीके का आपको भी रिजल्ट मिलेगा। आप घर पर यह प्रयोग करके देखिए। और इन कटिंग्स को आपको मिट्टी में लगा देना चाहिए ताकि इसमें नए पत्ते निकल पाए और अच्छे से डेवलपमेंट हो पाए इन कटिंग्स का। पानी में ज़्यादा दिन रखने से इन्हें ज़्यादा पोषक तत्व नहीं मिलता, इसलिए मिट्टी में लगाने से आप बहुत ही अच्छे तरीके से डेवलपमेंट हो पाएगा। देखिए यहाँ सिर्फ रिजल्ट एक महीने का है। जब आप यहाँ कटिंग्स काट के पानी में रखते हैं इस ग्लास में, डिस्पोजल ग्लास में, तो आपको इसे छाँव में रखना है ताकि रूट्स अच्छी तरीके से डेवलप हो पाए। आपको धूप में नहीं रखना है इन कटिंग्स को। और पानी चेंज करना ना भूले, यह बहुत ही ज़रूरी चीज़ है। पानी चेंज करना हर तीन दिन के बाद में करते रहिए और आप देखेंगे कि यहाँ रिजल्ट आपको भी मिलेगा।
अब हम इन कटिंग्स को मिट्टी में लगाने जा रहे हैं तो आपको पॉट लेना है, या तो आप डायरेक्टली मिट्टी में भी लगा सकते हैं। यहाँ हमने पॉट में मिट्टी डाला है और उसमें आपको यहाँ कटिंग्स लगानी है। आप एक साल के बाद में देखिएगा कि यहाँ बहुत ही अच्छी तरीके से इसमें नए पत्ते निकल जाएंगे और इसी पौधे से आप अनेक पौधे तैयार कर सकते हैं। और यह पौधों को आपको एक महीना एटलीस्ट छाँव में रखिए, बाद में आप इन्हें धूप में, जहाँ पे कम धूप आती है, ऐसे जगह भी रख सकते हैं।